नमस्कारव्ण के दौरान प्रैविट पार्ट में पेन होना करन जैसा चुबन होना क्या है और इसके बचने के उपाय के है और साथ ही साथ हमें किन कंडिशन में डॉक्टर को दिखाने की जरुद में छोट सी चर्चा करेंगे तो गाइस पहले मैं आपको यहां किलिए कर दों की प्रेग्रेंसी की दोरां जो आपके प्राइवेट पार्ड यान यूनी में जो दर्द होता है वो एकदब नॉर्मल है पर कुछ रहर केसिस होते हैं जिसमें यह नॉर्मल बिल्कुल नहीं है और आपको डॉक्टों को तुर प्रेग्र को पीन के दिक्कत होने लग जाती है जो दूसरा में कारण गर्भा श्यका बढ़ना जब आपको पीन होने की यह इंप प्रड़ता है तो तो वो बच्ची को जगा देने के लिए जिसके वरेसे पीन की समस्या होने लग जाती है टौल एट को रोखना टो रोखनãy के वजय से भी आपके प्राबट पार्ट में दर्ध होने लग जाता है क्योंकि अक्सा महें ऐसे करती है कि पानी प्राइब फार्ध जाना पड़ेगा ज्यादा पानी पी थी है तो ऐसे में जब भी आप walking करना है जब भी आप लेते हैं तो जटके से नहीं लेना, ऊठते बैठते वक्त, सपोर्ट का ध्हान देना है जब भी आप बैठते हैं तो पीछ आप तक्या चुशन लगा लेजिए इससे आपको सपोर्ड मेलें ऐसा करने से आपको प्राइबर पार्ट में दर्ध होने से आपको काफी हद तक आराम में सकता है अगला है कि आप अपने प्राइबर पार्ट के सेखाई कर सकते हैं साथ साथ गुर्ण पाने से आप नहां भी सकते हैं ऐसा करने से भी आपके प्राइबर पार्ट का दर्ध जो जलन होने लगी है तो आपको ऐसे केसिस में डॉक्टों को तुरन दिखानी जोरता है क्योंकि यह लक्षन बताते हैं कि आपके प्राइवेट पार्ट में इंफेक्शन हो जुका है आशा करती हूं कि आप मेरी बात समझ चुक्के होंगे और उम्मीद करते हूं कि आप में बा कि आप में बाता है